तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों के पास भी आरबीएल बैंक का क्रेडिट कार्ड है और आप लोग इसका पैसा निकालना चाहते हो, चाहे आपके पास कार्ड कोई भी हो, यहाँ पे पैसे निकालना बहुत ही आसान है। लेकिन काफ़ी लोगों को यहाँ पे पता ही नहीं है कि RBL Credit Card का पैसा हम लोग निकाल कैसे सकते हैं। तो आज के इस video में आप लोगों को कंप्लीट जानकारी दूंगा किस तरीके से आप लोग RBL Credit Card का पैसा बिल्कुल आसानी से अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाओगे। तो सारा प्रोसेस आज के इस video में बताने वाला हूं, तो video में लास्ट तक आपको बने रहना है और जो जो स्टेप मैं आपके साथ शेयर करता हूं, जो भी मैं आपको बताता हूं, उसको फॉलो करना है, आपका आसानी से पैसा बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को जल्दी से कर लेते हैं स्टार्ट और जानते हैं आगे का प्रोसेस। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। बगल में आपको बेल आइकन भी देखने को मिल रहा होगा, तो इस पर टैप करके इसको भी ऑल पे सेट कर लीजिएगा। इन फ्यूचर कोई भी वीडियो आता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। अब इतना करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको डायरेक्ट आ जाना है प्ले स्टोर में। अब यहाँ पे टोटल दो ट्रिक बताने वाला हूँ, जिसमें आपको एक में चार्ज कम लगेगा, वहीं दूसरा बिल्कुल फ्री होने वाला है। तो आपको देख लेना है कौन सा एप्लीकेशन ट्राई करना है। अब यहाँ जो फ्री होगा उसके साथ भी प्रॉब्लम है, तो आपको यहाँ जो प्रॉब्लम है जो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले देखो यहाँ पे दिक्कत क्या है, अगर आप लोग फ्री वाला ट्रिक यूज करते हो तो वहाँ कुछ चार्ज देना पड़ेगा। कितना चार्ज देना पड़ेगा, अब यहाँ जो चार्जेबल है वो भी मैं बताऊंगा, उसमें आपको कितना चार्ज लग जाएगा। और जो फ्री वाला ट्रिक है जिसमें कि मैं आपको बता रहा हूँ कि थोड़ा सा चार्ज देना पड़ेगा, वो भी मैं आपको यहाँ पे लाइव करके दिखाऊंगा कितना चार्ज कैसे यहाँ पे लगता है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ सर्चिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद अब आपको सर्च करना है easy my deal. Easy my deal आप लोग जैसे ही सर्च करोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस इसका आ जाएगा। अब यहाँ पे देख रहे हो मेरे में अपडेट का ऑप्शन आ रहा है, हो सकता है आप में इंस्टॉल का ऑप्शन आए। अगर इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है तो इंस्टॉल कर लेना, ऑलरेडी अपडेट किए हुए हो तो इसको ओपन कर लोगे। अब यहाँ से थोड़ा सा वेट करेंगे, अब वेट करने के बाद कर लेंगे इसको ओपन। अब जैसे ही ओपन होता है welcome to easy my deal आ रहा है, पे विथ ईज का ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। अब अगर आपने लॉक लगा रखा है तो इसको भी ओपन कर लोगे। ओपन करोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस एप्लीकेशन का आपको देखने को मिल जाएगा। अब इस एप्लीकेशन से आप लोग क्रेडिट कार्ड का पैसा तो निकाल ही सकते हो, साथ ही साथ आपको यहाँ और भी ऑप्शन मिल जाता है, जैसे पे लेटर वॉलेट का पैसा भी इस एप्लीकेशन से निकाल पाओगे। अभी यहाँ पे देखोगे पे वाया क्रेडिट कार्ड का आपको डायरेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। अब इसमें आपको कुछ कैशबैक भी मिलेगा अगर फर्स्ट टाइम आए हो। अब यहाँ पे देखोगे एडुकेशन पे ही हो गया, यहाँ पे pay GST on credit card, pay via credit card. तो अगर आपको पैसा निकालना है और इंस्टेंट चाहिए तो आपको पे वाया क्रेडिट कार्ड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। हाँ, अगर आपके पास फास्टैग है तो फास्टैग वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो, उसमें भी आपको पैसे बैंक अकाउंट में मिल जाते हैं। अभी पे वाया क्रेडिट कार्ड वाला ऑप्शन सिलेक्ट करता हूँ, यानी तीन नंबर। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आओगे तो आपको यहाँ पे देखो, अगर केवाईसी नहीं करते हो तो आप लोग यहाँ पे ज़्यादा पैसे ट्रांसफर नहीं कर पाओगे। वहीं केवाईसी कर लेते हो तो आप लोगों को यहाँ पे अनलिमिटेड मतलब फोर सेवन लाख, यानी कि काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो अनलिमिटेड ही मान लो। इतने पैसे तक आप लोग ट्रांसफर कर पाओगे, वो भी सिर्फ एक परसेंट चार्ज पे। अब यहाँ पे देखोगे उसमें भी कुछ कैशबैक है, ऐसा नहीं है कि एक परसेंट आपका लग गया और हो गया। यहाँ पे देखोगे तो पाँच सौ रुपये तक का आपका कैशबैक आ जाता है रेंट पेमेंट करते हो क्रेडिट कार्ड से। तो यहाँ आरबीएल का कार्ड भी यहाँ पे अवेलेबल है, वो कैसे मिलेगा वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। नीचे देखोगे तो कुछ ऑप्शन आ जाएगा, जैसे मोबीक्विक, मास्टर, रुपे, यूपीआई, वीजा। तो आपको यहाँ ये सब नहीं करते हुए आ जाना है यूपीआई वाले ऑप्शन पे, इस पे कर देना है टैप और यूपीआई यहाँ से डाल दोगे। अगर आपको ज़्यादा पैसा ट्रांसफर करना है तो बैंक अकाउंट करना, अगर कम करना है तो यूपीआई करना। अब यहाँ पे इंटर आपका आ रहा है जिसमें बैंक डिटेल डाल दोगे। मैं यूपीआई वाला ऑप्शन सिलेक्ट करता हूँ और कॉपी करके हम लोग इसको कर लेते हैं पेस्ट। तो यहाँ से मैं यूपीआई को करता हूँ पेस्ट। यूपीआई पेस्ट करने के बाद यहाँ से अब आपको अमाउंट डाल देना है, जो भी आपको अमाउंट ट्रांसफर करना है। तो यहाँ मिनिमम मैं दो हज़ार रुपये आपको सजेस्ट करूँगा, उससे कम आप लोग मत करना। अब यहाँ सिलेक्ट सर्विस टाइप का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टाइप करेंगे और यहाँ पे ट्यूशन फी करोगे तो आपको वन परसेंट लगेगा, लेकिन मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा होम रेंट, हाउस रेंट करना, इस पर आपको कैशबैक भी मिल जाएगा, तो लगभग चार्ज उतना ही होने वाला है। अब यहाँ से प्रोसेड वाले ऑप्शन पे टाइप कर देंगे। अब जैसे ही आप लोग टैप करोगे, थोड़ा सा वेट करोगे, आपको एक नया पेज यहाँ भी देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ रहा है। अब यहाँ पे देखोगे आपका यूपीआई आईडी आ जाएगा, नीचे देखोगे क्विक ट्रांसफर हो गया, लेजी ट्रांसफर हो गया, क्रेडिट कार्ड। अब आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। अब नीचे आने के बाद ईएमआई का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ रुपे क्रेडिट कार्ड हो गया, वीजा, मास्टर और यहाँ वॉलेट देखोगे तो आपको ईएमआई वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। ईएमआई वाला ऑप्शन जैसे ही सिलेक्ट करोगे यहाँ पे आपको चार्ज शो कर देगा। 2000 में जो आपको चार्ज लग रहा है आपका यहाँ पे लग रहा है दो हज़ार साठ रुपये। वहीं क्रेडिट कार्ड वाला डायरेक्ट ऑप्शन सिलेक्ट करते हो तो आपको यहाँ वन पॉइंट थ्री परसेंट लगता है। तो अगर आप लोग ईएमआई पे निकालना चाहते हो लास्ट ऑप्शन सिलेक्ट करना, नहीं तो ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं ईएमआई वाला करता हूँ और यहाँ पे वाले ऑप्शन पे टैप कर देते हैं। अब जैसे ही टैप करेंगे एक नया पेज यहाँ हमें देखने को मिल जाएगा। अब ईएमआई वाला ऑप्शन पे टैप करेंगे, यहाँ पे देखोगे सबसे पहले तो आपको एक्सिस क्रेडिट कार्ड हो गया, येस बैंक हो गया और नीचे देखोगे तो आपको आरबीएल कार्ड का ऑप्शन भी मिल जाता है पांचवें नंबर पे। अब यहाँ पे इस पे कर दोगे टैप। अब आपको यहाँ पे सारा डिटेल बता दिया जाएगा, कितना चार्ज लगेगा क्या, तो आप लोग यहाँ से सिलेक्ट करोगे, क्रेडिट कार्ड का नंबर डालोगे। अब यहाँ से देखोगे कार्ड नंबर, सीवीवी और यहाँ पे जो एक्सपायरी डेट है सारा कुछ डाल करके यहाँ से पेमेंट कर दोगे। तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हो। यहाँ पे आपको चार्ज थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। हाँ, यहाँ पे आप लोग रेंट पेमेंट कर रहे हो तो आपको पाँच सौ रुपये तक का कैशबैक मिलेगा। तो आपको डेढ़ परसेंट के आसपास में आपका RBL Credit Card का पैसा इस एप्लीकेशन से ट्रांसफर हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा एप्लीकेशन, तो उसके लिए फिर से आपको आ जाना है प्ले स्टोर में ही और यहाँ से सर्च कर लेना है मोबीक्विक। मोबीक्विक जैसे ही सर्च करोगे यहाँ पे देख रहे हो ओपन का ऑप्शन आ रहा है। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आओगे तो इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, तो वहां से भी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हो। अब मैं इसको यहाँ से कर लेता हूँ ओपन, आप लोग इसको इंस्टॉल करना और ओपन कर लेना। लॉक लगा रखा है, लॉक को कर देंगे ओपन। अब जैसे ही ओपन करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे देखोगे तो हमारा लिमिट ये सब शो कर रहा है। अगर आपको भी यहाँ लिमिट चाहिए मतलब जीप में चाहिए पैसे, तो आपको क्या करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर के इसको एक्टिव कर लीजिए। आप लोग यहां से भी पैसे निकाल सकते हो क्रेडिट कार्ड की तरह ही। अब देखो हमें पैसे ऐड करने हैं सबसे पहले तो, तो इसके लिए आ जाएंगे यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे और यहाँ पे वॉलेट आपको सर्च कर लेना है। वॉलेट जैसे ही आप लोग सर्च करोगे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, wallet to bank transfer, add money to wallet. तो इस पे कर देना है टैप ऐड मनी वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ से आपको अमाउंट डाल देना है, कितना अमाउंट आपको ऐड करना है, कितना आपको भेजना है अपने बैंक अकाउंट में। तो 2000 मैंने किया, 2000 में कर रहा हूँ और यहाँ से ऐड वाले ऑप्शन पे कर देते हैं टैप। अब जैसे ही टैप करेंगे यहाँ पे देख रहे हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। अब यहाँ जो 2000 में हमें चार्ज लग रहा है उनतीस रुपये पचास पैसे लग रहा है, इसमें भी आपको कैशबैक मिल जाएगा। अब यहाँ मोर ऑप्शन वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे और यहाँ से ऐड न्यू क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन पे टैप कर देंगे। अब आपको यहाँ फिर से वही करना है, कार्ड नंबर डालना है, एक्सपायरी डेट, सीवीवी डाल करके पैसे ऐड कर लेना है। यहाँ पे देख रहे हो दो हज़ार रुपये आपका यहाँ ऐड होगा। दो हज़ार के लिए आपको थोड़ा चार्ज देना पड़ रहा है। अब उसको आप लोग कैसे कर सकते हो, मतलब उसको भी फ्री कैसे कर सकते हो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोग फर्स्ट टाइम आओगे तो यहाँ पे आपको कैशबैक मिल जाता है, रेंट पेमेंट या फिर वॉलेट में पैसे ऐड करते हो कार्ड से तब भी आपको कैशबैक का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप लोग कैशबैक यहाँ पे देख रहे हो, कैशबैक का ऑप्शन आ रहा है। अगर बिल भी पेमेंट करते हो तब भी कैशबैक मिलता है, अगर पैसे ऐड भी करते हो तब भी आपको यहाँ से कैशबैक मिल जाता है। अब आपका मान लो पैसा ऐड हो गया, पैसा ऐड होने के बाद अब फिर से आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है वॉलेट। वॉलेट सर्च करोगे यहाँ से वॉलेट वाले ऑप्शन पे वॉलेट टू बैंक ट्रांसफर। अब वॉलेट टू बैंक ट्रांसफर बिल्कुल फ्री है, जैसे कि पेटीएम था। आप लोग बिल्कुल पेटीएम की तरह ही इस एप्लीकेशन से भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हो और आसानी से आपका तुरंत ही मिल जाता है। यहाँ पे देख रहे हो मैंने ऐड कर रखा है बैंक अकाउंट, इसको सिलेक्ट करता हूँ। अब आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, यहाँ से जितना भी अमाउंट आपने डाला वो डालना है और इस पर टैप करके अपना पैसा ट्रांसफर कर लेना है। तो कुछ इस तरीके से RBL Credit Card का मिनिमम चार्ज में पैसा अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। तो अभी के लिए इस video में इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नए video में।